चलते ट्रॉक पर गिरा 11,000 वोल्ट हाइटेंशन बिजली का तार यूपी के मुरादाबाद में एक ट्रॉक के ऊपर 11,000 हाइटेंशन वोल्ट का तार गिर गया, जिसकी चपेट में ट्रॉक चालक और हेल पर दोनों चा गए, आस्पिटल में दोनों की हालक गंभीर बनी पर की नैनी मिल जा रहा था, ट्रॉक अभी भूजपूर से 2 किलो मीटर आगे पहुचा ही था कि अचानक रोड के ऊपर से जा रही 11,000 हाइटेंशन लाइन उटकर ट्रॉक पर गिर गया, ट्रॉक में तुरंत आग लग गई, जिसकी चपेट में आने से ट्रॉक ड्राइवर सुभाश और ट्रॉक हेलपा अंकित कारंट की चपेट में आगए, ट्रॉक ड्राइवर और हेलपा को भोजपूर के सरकारी अस्पताल में भरती कराया गया है, आग लगता देख टूनों तरफ से आने वाले वाहन रुप गए, पुलिस और दमकल विभाग को सूचना दी ग